हेलो there, कैसे हैं आप? आ, मेरा नाम है गौरव मिश्रा और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्लास 11 के ट्वेंटी सेकेंड चैप्टर के बारे में, जिसमें मेजरली डिस्कशन होगा about the introduction of the chapter. ठीक है, बहुत ज़्यादा डिटेल डिस्कशन नहीं होना, but we will try to understand what this chapter would be all about. देखिए, आपकी बॉडी के अंदर हो रहे हैं बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे प्रोसेसेस होती हैं, तो वो जो प्रोसेस हो रही हैं उनको कोऑर्डिनेट तरीके से किया जाता है और उसके लिए हमारे पास होते हैं दो कोऑर्डिनेटिंग सिस्टम, जिसमें सबसे पहला जो कोऑर्डिनेशन किया जाएगा वो किया जाएगा हार्मोन्स के द्वारा और उसे कहा जाएगा hormonal coordination. Okay, it is L A L, hormonal coordination. जो दूसरा होता है that is carried out by your nervous system and it is called as nervous coordination. Okay, it is called as nervous coordination. तो ये दोनों चीजें हैं क्या और दोनों का इंपैक्ट कैसे होता है? अगर आप नर्वस और एक हार्मोनल कोऑर्डिनेशन के बारे में बात करते हैं तो दोनों ही चीजें अलग-अलग हैं। जनरली जो हार्मोनल कोऑर्डिनेशन होता है वो अराइज करता है from the from from the epithelium region, epithelial region, in fact it is epithelial in origin, epithelial in origin. अब यहां पर तीनों ही लेयर्स आ जाएंगे आपके पास, एक्टोडर्म भी आ जाएगा, ठीक है, आपके पास एंडोडर्म भी आ जाएगा और आपके पास में जो, जो मीजोडर्म था इन दोनों के बीच वाला वो भी आ जाएगा। इन तीनों ही लेयर्स के द्वारा हार्मोन जो थे वो प्रोड्यूस करे जाते थे। जबकि और नर्वस कोऑर्डिनेशन जो है वो प्योरली होता है ectodermal in origin, it is purely ectodermal in origin. Alright, now apart from this हम देखते हैं जब हार्मोनल कोऑर्डिनेशन की बात होगी तो इसका जो, जो, जो कोऑर्डिनेशन होता है, जो, जो प्रोसेस होता है कंपैरेटिवली स्लो होता है, वेयरएज जो नर्वस कोऑर्डिनेशन होगा वो काफ़ी रैपिड होता है। ठीक है, आपको जैसे ही किसी ने टच किया वैसे ही आपको पता चल जाता है और आप रिस्पॉन्ड कर पाते हो। जबकि का हमारी बॉडी में हार्मोन्स के साथ वैसा नहीं है, हार्मोन्स बनने में भी समय लगता है और इनका इफेक्ट शो होने में भी टाइम लगता है। हाँ, बट हालांकि ये धीरे-धीरे काम कर रहे थे, बट इनका जो इम्पैक्ट था वो कैसा है, वाइड स्प्रेड है, पूरी बॉडी में उसका इम्पैक्ट देखने मिलता है। ठीक है, वाइड स्प्रेड इफेक्ट होता है। मतलब अगर मैं ग्रोथ हार्मोन की बात करूं तो मैं देखूंगा कि ग्रोथ हार्मोन जो है वो मेरी पूरी की पूरी बॉडी पे इक्वल ग्रोथ देता है। ठीक है, ऐसा नहीं कि हाथ ज्यादा बड़ा हो जाएगा और पैर ज्यादा छोटा हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। It will have an equal effect. जबकि का जो नर्वस कोऑर्डिनेशन होगा उसका इफेक्ट जो है वो लोकलाइज्ड होता है, it is not spread to all the body. ठीक है, जैसे मानो अगर कांटा चुभा तो जो रिस्पॉन्स होगा वो उसी पर्टिकुलर जगह पे आएगा, जहां पर आपको कांटा चुभा था। ऐसा नहीं है कि आपकी पूरी बॉडी में आपको दर्द होने लग जाएगा, ठीक है। तो इफेक्ट जो है इसका लोकलाइज हो जाता है। दूसरा, आप देखते हो कि जो, जो हार्मोनल कोऑर्डिनेशन होता है वो कंपेरेटिवली ज्यादा समय तक चलता है, तो it is long lasting, whereas this the nervous coordination it happens for a short period of time only, ठीक है। तो अगर आपको जैसे दर्द हुआ, अगर दर्द हुआ तो दर्द तो पूरे दिन भर रहने वाला नहीं है ना, you are not going to experience that pain throughout the day. अगर आपको पिन चुभी है तो उस पिन के चुभने का एहसास या दर्द पूरे दिन भर नहीं होता है, है ना, या फिर बहुत महीनों तक, हफ्तों तक, सालों तक नहीं होता। It happens only for a, for a very very short duration of time, ठीक है। तो या नाउ, नाउ, uh, जो हार्मोनल कोऑर्डिनेशन है, जो हार्मोनल कोऑर्डिनेशन है वो बेसिकली जो है कंट्रोल किया जाता है या रेगुलेट किया जाता है by these things called as glands, उन चीजों के द्वारा जिसे कहा जाता है ग्लैंड्स। तो अगर मैं ग्लैंड्स की बात करता हूँ, if I am talking about the glands, तो I would want you to understand that glands are of two type. Okay, glands are of two type. एक वो जो अपना सिक्रीशन बॉडी के बाहर, I mean, I mean blood vessels के बाहर, ब्लड के बाहर देती हो, उसे कहा जाएगा एक्सोक्राइन ग्लैंड। एक ग्लैंड वो होती है जो अपना सिक्रीशन ब्लड के बाहर देती हो, और दूसरी ग्लैंड वो होती है जो अपना सिक्रीशन ब्लड के अंदर देती हो, सीधा सीधा ब्लड के अंदर, अ, सिक्रीट करोगी, करेगी, उसे कहा जाएगा एक एंडोक्राइन ग्लैंड। तो आपके पास दो प्रकार की ग्लैंड होती है, एक होती है एंडोक्राइन ग्लैंड और दूसरी होती है exocrine gland. As the name suggest, endo जो मतलब होता है क्या, अंदर, और क्राइनिन का मतलब होता है सिक्रीशन। एंडो का मतलब क्या, एंडो का मतलब क्या, इनसाइड, और क्राइनिन का मतलब क्या होता है, क्राइन का मतलब क्या होता है, बेसिकली क्राइनिन से डिराइव हुआ शब्द है वो, इसका मतलब होता है क्या, सिक्रीशन। तो जब सिक्रीशन होगा इनसाइड, किसके इनसाइड, इनसाइड ब्लड, तो वो ग्लैंड जो ये काम कर पाएगी उसे कहा जाएगा एंडोक्राइन ग्लैंड। तो they secretion is inside, secretion in blood, इसका सिक्रीशन होगा इन ब्लड, जबकि का एक्सोक्राइन जो है उसका सिक्रीशन होगा out of blood, secretion outside the blood vessel, outside the blood vessel लिख देता हूं क्योंकि ब्लड वेसल के अंदर ही ब्लड फ्लो करता है ना, तो मैं लिख देता हूं यहाँ पे ब्लड वेसल, ठीक है। अब देखो, अब क्योंकि मानो जैसे ये ब्लड वेसल हो रही थी, let me change the colour, I have got some cells here, I have got some cells here जो, जो, जो अपने पर्टिकुलर सिक्रीशन जो है वो रिलीज कर रही थी। तो जैसे फॉर एग्जांपल इन्होंने, इन्होंने, इन्होंने जो चीज़ सिक्रीट करी वो ये थी, इन्होंने अपना ये क्या करा, ये सिक्रीशन कर दिया, ये सिक्रीशन कर दिया एज इट इज यहाँ पे, ठीक है, बाहर रिलीज कर दिया, और, और यहाँ से गुजर रही थी हमारी ब्लड वेसल्स, ब्लड यहीं से गुजर रहा था। तो हमने क्या देखा यार, इनका secretion as it is blood के अंदर आ गया।
तो इनको क्या करना था, क्योंकि सीधा सीधा ब्लड में डाल रहे थे तो इनके पास ट्यूब होने की जरूरत नहीं थी। They did not need a specialised tubular structure या फिर डक्ट की जरूरत नहीं थी। तो यहाँ पर इनके पास डक्ट एब्सेंट होती है, ठीक है। इनके पास क्या होती है, डक्ट जो है वो एब्सेंट होती है। अब डक्ट यहाँ पर एब्सेंट होती है, इसलिए इसे हम लोग क्या कह सकते हैं, इसे हम लोग डक्टलेस ग्लैंड कह सकते हैं। We can call this glands as ductless gland. जबकि का for this, for this say for example के भैया ये हमारा कोई, uh, let me, let me, let me change the colour first. Yeah, say for example that this is one of our exocrine gland and what it is doing is it is producing certain substance. और वो सब्सटेंस को क्या था, जैसे मान लो स्वेट ग्लैंड की बात कर रहा हूँ मैं, पसीने की बात कर रहा हूँ, तो ये हमारी स्किन हो गई पूरी और अंदर कहीं जाके हमारी स्वेट ग्लैंड थी। तो इसने जो भी पसीना प्रोड्यूस करा था, जो भी सिक्रीशन प्रोड्यूस करा था, ये क्या कर रही थी, वो बाहर रिलीज कर रही थी, ना कि का ब्लड में। तो आप देखोगे यहाँ पर एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर है जो क्या कर रहा था, इस सिक्रीशन को दूर ले जा रहा था ब्लड से, ठीक है, बाहर की ओर ले जा रहा था। तो यहाँ पर डक्ट आपको देखने मिलती है। तो there is duct, presence of duct, okay, presence of duct एक होती है एक्सोक्राइन ग्लैंड के ऊपर, ठीक है। नाउ, नाउ एक्सोक्राइन कंपैरेटिवली जो है ना, एक्सोक्राइन जो कंपैरेटिवली, uh, सब्सटेंसेस प्रोड्यूस करती है, उसमें, उसमें या तो, या तो कोई एंजाइम हो सकता है, ठीक है, या तो कोई एंजाइम हो सकता है, uh, या तो कोई एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट हो सकता है, ठीक है, या फिर जैसे मान लो यहाँ पर, अ, ल्यूब्रिकेंट हो सकते हैं, ल्यूब्रिकेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो देखो एंजाइम के और इन सब के एग्जाम्पल बताऊँगा मैं। जबकि का अगर मैं एंडोक्राइन ग्लैंड की बात करता हूँ तो उसका जो सिक्रेशन होगा वो केवल और केवल हार्मोन ही होगा। They would always and always secrete hormones. तो हार्मोन्स के अंदर बहुत सारे आ जाते हैं, जैसे कि, जैसे कि कुछ अगर एग्जाम्पल लेकर के मैं आपको बता पाऊँ तो I could have this thing called as, uh, growth hormone, जिसको मैं, uh, जी एच लिख रहा हूँ। अगर मैं मेल हूँ तो मैं, I mean, I mean किसी भी मेल के अंदर in fact I am not talking about generally मेरे लिए, मैं सब जब मैं, मैं बोलता हूँ तो इट इंक्लूड्स एवरीबडी। तो टेस्टोस्टेरोन हो जाएगा यहाँ पर, टेस्टोस्टेरोन है। अगर कोई लड़की है तो उसके अंदर, उसके अंदर, अ, एस्ट्रोजन हो जाएँगे और उसके अंदर प्रोजेस्टेरॉन हो जाएँगे। तो ये, ये, ये प्रोजेस्टेरॉन, ये कुछ हॉर्मोन्स हैं only, only to name of you. अगर एंजाइम्स की बात करते हो, अगर एंजाइम्स की बात करते हो तो आपके पास आते थे पैनक्रियाटिक जूस, ठीक है, आपके पास आया करते थे पैनक्रियाटिक जूस। तो पैनक्रियाटिक जूस जो है वो एक एक पैंक्रियाज के अंदर कुछ स्पेशलाइज सेल्स होती थी जिनको हम बोला करते थे एसिनर सेल्स, ठीक है। एसिनर सेल्स जो होती थी वो ये पैंक्रियाटिक जूस प्रोड्यूस किया करती थी। देखा जाए तो पैंक्रियाज जो है वो एक, वो एक, आ, आ, एक हेट्रो ग्लैंड है, क्योंकि वो दोनों ही चीज़ें प्रोड्यूस करती है, वो एंडो और एक्सोक्राइन ग्लैंड दोनों की तरह बिहेव करती है। एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट की बात करो तो तुम्हारे पास आती है स्वेट ग्लैंड, तुम्हारे पास आती है स्वेट ग्लैंड। तुम ल्यूब्रिकेंट की बात करो तो तुम देखोगे अगर, अगर मेल की बात करी जाए तो उसके अंदर होते हैं bulbo urethral gland, bulbo urethral gland होते थे जहाँ से, जहाँ से ल्यूब्रिकेंट बनता था। वैसे ही, वैसे ही you can have, you can have mucus, you could have sebum, all these things can, can serve as a lubricant, right? Now this, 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 this is the basic difference between an endocrine and an exocrine gland. Now say for example, if somebody is studying the subject of endocrine glands, somebody is, somebody is interested to study about this endocrine glands, so he will study a subject called as endocrinology. Okay, अगर किसी व्यक्ति को एंडोक्राइन ग्लैंड्स के बारे में पढ़ाई करनी है तो वो स्टडी करेगा एंडोक्राइनोलॉजी। अब एंडोक्राइनोलॉजी एक सब्जेक्ट है, तो इस सब्जेक्ट के फादर हैं somebody called as Thomas Addison, ठीक है। ये थॉमस एडिसन वो वाले नहीं है, अल्वा एडिसन नहीं है ये, ठीक है, ये दूसरे एडिसन है, एडिसियन नहीं है, एडिसन है। I am sorry for this, it is S O N, ठीक है। चलिए नाउ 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 कुछ, कुछ, कुछ फैसिनेटिंग पॉइंट्स हम बताएँगे आपको यहाँ पर। जो सबसे पहले हार्मोन ढूंढा गया था ना, जो, जो, जो सबसे पहला हार्मोन ढूंढा गया था, that was secretin. Okay, the first hormone to be, to be discovered was secretin, and it was discovered by Bayliss and Starling. It was discovered by Bayliss and Starling ने उनको मिल करके ढूंढा था, ठीक है। और स्टार्लिंग ही ने जो हार्मोन है वो कॉइन किया था। He coined the term, coined the term, क्या कम कॉइन किया इन्होंने term, coined the term hormone. Okay, hormone term इन्होंने कॉइन करा। चलिए नाउ अब हम लोग समझने का प्रयास करेंगे क्या हार्मोन्स। इसमें सबसे पहली जो कैटेगरी मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा वो होगी पैरा हार्मोन्स की। वो होगी किनकी? पैरा हार्मोन्स की। अब बच्चों पैरा हार्मोन्स की अगर हम बात करते हैं तो what do you under-, what do you understand by this para hormones? Para hormones को कई बार हम लोग लोकल हार्मोन के नाम से जानते हैं। लोकल हार्मोन मतलब क्या, इनका जो इम्पैक्ट है वो बहुत बड़े लेवल पे नहीं होगा, इनका जो इम्पैक्ट है वो बहुत बड़े लेवल पे नहीं होगा।
तो ये जो ये जो ये जो पैरा हार्मोन्स है इसके बारे में बहुत ज़्यादा हम लोग एनसीईआरटी में कुछ देख नहीं पाएंगे, ठीक है। शायद थोड़ा बहुत एक दो लाइन दिया हो तो मेरे को तो याद नहीं है कि वो भी कुछ हो, वैसा भी कुछ नहीं दिया एनसीईआरटी के अंदर पर्टिकुलरली। तो तो पैरा हार्मोन्स की अगर तुम बात करो तो, तो सबसे पहला चीज़ क्या समझना है आप लोग को कि they are short lived. सबसे पहला पॉइंट तो आपको ये समझ लेना कि इनकी उम्र बहुत कम है, इनकी आयु बहुत कम है, ठीक है। अब इनकी आयु बहुत कम है और तुम्हारी बॉडी, तुम्हारी बॉडी के लगभग लगभग सभी सेल, लगभग लगभग सभी cell, mostly all cells produce this para hormones, ठीक है, mostly all cells produce this. खाली एक आरबीसी को अगर मैं छोड़ दूं, खाली एक आरबीसी को अगर मैं छोड़ दूं, है ना, mostly all cell produces these hormones, तो मैं हार्मोन ना हटा करके हटा देता हूं। इनफैक्ट मैं यहां पर लिख देता हूं एक एक्सेप्शन, एक्सेप्ट क्या, आरबीसी। आरबीसी को छोड़ करके भाई बाकी सभी के सभी सेल्स जो है वो पैरा हार्मोन्स बनाती हैं। आरबीसी क्यों नहीं बना पाती है? क्योंकि भैया ये आरबीसी जो है बाइकॉनकेव ऐसा स्ट्रक्चर है और it is a anucleated structure, यहाँ पे न्यूक्लियस नहीं बनता है, न्यूक्लियस है ही नहीं। अब न्यूक्लियस नहीं है तो क्या है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ नया बनाने का संभावना जो है वो घट जाता है, ठीक है। वो क्यों होता है वो आप इलेवन में पढ़ोगे, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन नहीं होता है बेसिकली। न्यूक्लियस नहीं है तो वहाँ पे, वहाँ पे प्रोसेस बहुत बड़े लेवल के नहीं हो पाएंगे, ठीक है ना। आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी, मानो कि यहाँ पर हार्मोन बनाई, ये एक सेल थी, ये एक पर्टिकुलर सेल थी और इसने सर्टेन हार्मोन्स प्रोड्यूस करे, सर्टेन हार्मोन्स प्रोड्यूस करे। तो ये जो हार्मोन्स इन्होंने बनाए हैं, ये जो हार्मोन्स इन्होंने बनाए हैं वो हार्मोन्स दो काम कर सकते थे, या तो ये हार्मोन्स आजू बाजू के सेल्स पर काम कर लेते, either these hormones could act on the adjacent और the neighbouring sales, या फिर ये क्या कर सकते थे, they could act, they could act on the cell जिसने उसको बनाया, ठीक है। एक सेल थी जिसने हार्मोन्स बनाए, अब ये जो हार्मोन्स बने या तो ये आजू बाजू के नेबरिंग सेल्स को कंट्रोल कर सकते थे या नेबरिंग सेल्स को रेगुलेट कर सकते थे, या फिर ये लोग खुद को रेगुलेट कर सकते थे। तो डिपेंडिंग कि इनका एक्शन किसके ऊपर हो रहा है, अड़ोसी पड़ोसी पर हो रहा है या खुद पे हो रहा है, उसके बेसिस पर मैं किसी हार्मोन को दो भाग में बांट दे रहा था। वो जो दूसरों पर काम करते थे उसे मैंने बोला पैराक्राइन हार्मोन। उसको मैंने कौन सा हार्मोन बताया, उसको मैंने बताया पैराक्राइन हार्मोन। और वो जो खुद के ऊपर काम कर रहे थे उसको मैंने बोला कि यार ऑटोक्राइन कर ले तू अपने आप को, तो ये बन गया ऑटोक्राइन हार्मोन, ठीक है। तो हार्मोन जो है वो दो प्रकार के हो सकते हैं, पैरा हार्मोन में एक पैराक्राइन और एक ऑटोक्राइन। पैराक्राइन नेबरिंग सेल्स पे काम करेगा और ऑटोक्राइन जो है दूसरों पे काम करेगा। ना ज्यादातर जो लोकल हार्मोन्स होते हैं, ज्यादातर जो लोकल हार्मोन्स होते हैं, जो पैरा हार्मोन्स होते हैं, वो पैराक्राइन नेचर के होते हैं, ठीक है। Most of them are of paracrine nature. तो अब इन पैराक्राइन नेचर में हम लोग पैराक्राइन और जो हार्मोन्स है उनके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, जिसमें सबसे पहला हमारे पास आएगा वो क्या होगा, वो होगा प्रोस्टाग्लैंडिन।
प्रोस्टाग्लैंडिन्स। जो दूसरे होंगे उसमें आ जाएंगे हमारे न्यूरोट्रांसमीटर्स, न्यूरोट्रांसमीटर्स। और जो तीसरी कैटेगरी होगी पैराक्राइन हार्मोन्स की, वो हो जाएंगे हमारे, हो जाएंगे हमारे इंटरफेरॉन्स, वो हो जाएंगे अपने इंटरफेरॉन्स, राइट। तो चलिए अपने क्या करते हैं, अपने फटाफट से इन तीनों ही हार्मोन्स के बारे में जिक्र कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, प्रोस्टाग्लैंडिन्स के बारे में। तो let us talk about prostaglandins, alright. अगर प्रोस्टाग्लैंडिन्स की अपने बात करते हैं बच्चों, अगर प्रोस्टाग्लैंडिन्स की अपने बात करते हैं तो सबसे पहला मैं क्या करूंगा, मैं इसके डिस्कवरर का नाम लिख दूंगा, इसको किसने ढूंढा। तो एक सर थे जिनका नाम था वॉन यूलर, वॉन यूलर ने इन्हें ढूंढा था समवेयर इन ईयर 1935, ठीक है। और ये कहाँ से निकाला गया था, ये कहाँ से निकाला गया था, ये निकाला गया था हमारे सीमन में से। इसको फाइंड किया गया था, found from the semen, found from semen, semen के अंदर से आइसोलेट करा गया था। अब हमें ये लगा था कि भैया ये, ये, ये सीमन से निकला है, तो हमको लगा कि सीमन जो है उसके अंदर सिक्रीशन आता है ग्लैंड से जिसका नाम है प्रोस्टेट ग्लैंड, प्रोस्टेट ग्लैंड। तो हमें क्या लगा था उस दरमियान, हमें मतलब ये जो वॉन यूलर साहब है इनको, इनको लगा कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन है ये बनी है प्रोस्टेट ग्लैंड से। अब प्रोस्टेट ग्लैंड से बन रही थी इसलिए उन्होंने क्या बोला कि भैया प्रोस्टाग्लैंडिन दे दो, चलो इसको नाम सुनने में अच्छा लगता है। बट असलियत में ऐसा नहीं था, असलियत में ऐसा नहीं था। अब आपने, आपने जब आपका इलेवन नाइन चैप्टर पढ़ा था, ठीक है, आपने नाइन चैप्टर पढ़ा तो उसके अंदर आपके पास, अ, फैटी एसिड आई थी, एक फैटी एसिड थी जिसका नाम था, अ, एराकिडोनिक एसिड, ठीक है, एराकिडोनिक एसिड थी, एराकिडोनिक एसिड थी उसमें। और आपको बताया गया था कि ये जो फैटी एसिड है इसके अंदर 20 कार्बन होते हैं, इसके अंदर 20 कार्बन होते हैं, 20 कार्बन थे। उस 20 कार्बन के अंदर जो साइड चेन होगी ना, ये जो, ये जो, ये जो, जो, जो लॉन्ग चेन होगी आपका ऐसा कुछ, इसके अंदर 19 कार्बन तो वो आर के अंदर आ जाएंगे, 19 कार्बन तो तुम्हारे आर के हो गए यहाँ पर, 19 कार्बन आपका जो साइड चेन ग्रुप होता था वो हो गया, और एक कार्बन जो था वो आपका C double O H carboxylic group में रहेगा, ठीक है। अब ये जो मैंने एराकिडोनिक यहाँ पे डाल दिया, ये क्यों डाल दिया भाई, ये क्यों डाल दिया? क्योंकि ये जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स हैं they are derivatives of this, they are dairy, ओहो हो क्या बात है भाई, they are derivatives of arachidonic acid which happens to be a polyunsaturated fatty acid. It is polyunsaturated fatty acid. अब अनसैचुरेटेड लिखा है भाई, अनसैचुरेटेड लिखा है, उसका मतलब क्या है, वो डबल या ट्रिपल बॉन्ड लेके बैठा होगा, ठीक है। सैचुरेटेड होता सिंगल बॉन्ड होता, बट ये अनसैचुरेटेड है इसलिए डबल या ट्रिपल बॉन्ड लेकर के बैठा रहेगा ना। इनका फंक्शन क्या होता है, प्रोस्टाग्लैंडिन क्यों चाहिए मेरे को, ये क्या करेगा, ये आपका रेगुलेट करेगा ब्लड प्रेशर को। It regulates blood pressure, it regulates blood प्रेशर, किसी व्यक्ति को अगर प्रेशर की बीमारी है तो वहाँ पर थोड़ा सा अपने अपने काम कर सकते हैं। अब ब्लड प्रेशर कैसे रेगुलेट होता है? आपके पास ये ब्लड वेसल है, आपके पास ये ब्लड वेसल है, तो ये ब्लड वेसल या तो फैल सकती थी, तो जब ब्लड वेसल ऐसे फैलती है उसे कहा जाता है डायलेशन ऑफ वेसल, और इस इवेंट को हम लोग कहते हैं वैसोडाइलेशन। इसे क्या कहते हैं हम लोग? वैसोडाइलेशन। हमारी वेसल्स जो है वो फैल जाती हैं। दूसरे केस में क्या हो सकता था, ये वेसल्स जो है सिकुड़ सकती थी, तो जब वो सिकुड़ जाती हैं तो उसे हम लोग कहते हैं क्या? वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन, वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन। तो आपने वो जो एडीएच वगैरह के बारे में पढ़ा, आपने एएनएफ के बारे में पढ़ा, वो तो वो जब वो जो वो जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करते थे वो इस वैसोडाइलेशन और वैसो कॉन्स्ट्रिक्शन की वजह से ही कर पाते थे। तो तुम देखोगे क्या कि जब जब वेसल्स बहुत ज़्यादा फैल जाती हैं तो प्रेशर घट जाता है, ब्लड प्रेशर लोअर हो गया। अगर किसी व्यक्ति का प्रेशर बढ़ा हुआ था तो ये वेसल्स को डायलेट करने पर प्रेशर घट जाता, अगर प्रेशर घटा हुआ है तो वेसल्स को कॉन्स्ट्रिक्ट करने पर प्रेशर बढ़ जाता। ठीक है ना। दूसरा ये क्या करता था, ये क्या करता था, प्रोस्टाग्लैंडिन है ना, ये आपके आपके पेरिस्टालसिस आपने पढ़ा था, आपके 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 ईसोफेगस के अंदर, आपके ईसोफेगस के अंदर सर्कुलर और लॉन्जिट्यूडनल मसल्स होती थी जो पेरिस्टालसिस इंड्यूस करती थी, तो वो पेरिस्टालसिस को भी ये रेगुलेट करता था और साथ में सिक्रीशन ऑफ डाइजेस्टिव एंजाइम्स को ये कंट्रोल करता था। Secretion of digestive enzymes particularly जो गैस्ट्रिक होते हैं उसके ऊपर इसका ज्यादा इन्फ्लुएंस होता है। Okay, secretion of digestive juices या डाइजेस्टिव एंजाइम्स, है ना। ये अगर आपको कहीं पे चोट हुई है, अगर आपको कहीं पे चोट हुई है तो वहाँ पर दर्द करेगा, ठीक है। ये क्या करेगा, they can cause pain, cause pain at site of injury. आपको अगर चोट हुई है ना एट साइट ऑफ इंजरी, अगर चोट हुई है तो उस जगह पे आपको दर्द अगर हो रहा है तो आपको बहुत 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 शुक्रगुजार होना चाहिए किसका, किसका, प्रोस्टाग्लैंडिन का। साइट ऑफ इंजरी पे होगा। कई बार ये इंड्यूस कर देगा आपको फीवर, कई बार बुखार दे देगा, कई बार ये आपको फीवर भी इंड्यूस कर सकता है। इसके अलावा, ठीक है, इसके अलावा, इसके अलावा ये आपको सूजन कर सकता है। आपके, आपको जो, आपको जो सूजन हो जाती है वो प्रोस्टाग्लैंडिन की मदद से होती है, वो प्रोस्टाग्लैंडिन की मदद से होती है, ठीक है। अगर, अगर कोई फीमेल है जो प्रेग्नेंट है, अब उसको, उसको, उसको बच्चा पैदा करना, उसको बच्चा बाहर निकालना है बॉडी के, तो prostaglandin along with the help of oxytocin, तो मैं ऑक्सीटोसिन यहाँ पे ऊपर लिख देता हूँ, ऑक्सीटोसिन ऊपर लिख देता हूँ क्योंकि ऑक्सीटोसिन जो है इसको हमने, हमने अलग से पढ़ना ही है बाद में जाकर के। तो ऑक्सीटोसिन क्या करता है, अ, इसको, इसको हम लोग बर्थ हार्मोन के नाम से जानते हैं, बर्थ हार्मोन या मिल्क इजेक्शन हार्मोन के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो ये क्या करेगा, ये कॉन्ट्रैक्शन करवाएगा। Prostaglandin along with the oxytocin will cause the, cause the contraction of किस किस का, फीमेल के अंदर सबसे ज्यादा हमने करवाना है क्योंकि उसके अंदर से हमें बच्चा बाहर निकालना था। तो यूट्रिन मसल्स, दूसरा ये क्या कर सकता था, अगर कोई मेल है जिसे, जिसने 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 स्पर्म्स प्रोड्यूस करें और वो ऊपर पहुंचाने थे उसको यूरेथ्रा के आसपास, तो वासा डिफरेंस जो स्ट्रक्चर था वहां पर कॉन्ट्रैक्शन होगा। अगर अगर ओवा जो था वो मूव करते हुए पहुंच रहा था यूट्रस के अंदर, तो ओविडक्ट के अंदर भी कॉन्ट्रैक्शन हुए होंगे और वो कॉन्ट्रैक्शन के लिए ऑक्सीटोसिन और प्रोस्टाग्लैंडिन जिम्मेदार हैं। ठीक है, तो तुमने कई बार देखा होगा कि तुमको जब दर्द होता है, तुमको जब दर्द होता है तो तुम पेन किलर लेते हो जिसको एनाल्जेसिक कहते हैं। तो वो पेन किलर क्या है, वो इस प्रोस्टाग्लैंडिन को क्या कर देते हैं, इनहिबिट कर देते हैं, है ना। इसके सिक्रीशन को, प्रोस्टाग्लैंडिन के सिक्रीशन को इनहिबिट कर देता है पेन किलर। इसके लिए जब तुम वो पेन किलर वाली दवाई लेते हो, पेन किलर मेडिसिन लेते हो, तो तुम्हारा जो दर्द है वो घट जाता है। ठीक है, so that is so that was that was that was prostaglandin for you. Now let us talk about the the second category, that is the that is the neurotransmitter. That is the neurotransmitter. अगर आप न्यूरोट्रांसमीटर की बात करते हो, अगर आप न्यूरोट्रांसमीटर की बात करते हो तो आप इसको न्यूरो रेगुलेटर भी बोल सकते हो। You can also call it as neuroregulator. You can call it as neuroregulator. Now these no these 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 chemicals or these substances, the neurotransmitters or the regulators, are secreted by nerve cells. They are secreted and synthesized. बना भी यही रहे और रिलीज भी ये कर रहे हैं, synthesized by the nerve cells. Nerve cells मतलब हमारे हमारे neurons. Now what do they do? What do they do? Do these these neurotransmitter? They they help in transmitting, they help in transmitting the nerve impulse. They transmit the the nerve impulse. अब नर्व इंपल्स जो है वो कहाँ कहाँ ट्रांसमिट करी जा सकती थी? ये नर्व इंपल्स कहाँ कहाँ ट्रांसमिट करी जा सकती थी? ये या तो मसल पे ट्रांसमिट कर सकते थे हम, या तो हम किसी ग्लैंड में ट्रांसमिट कर सकते थे, या फिर हम इसको किसी साइनैप्स के अक्रॉस ट्रांसमिट कर सकते थे, राइट। तो ये तीन जगह पे मेनली हम लोग हम लोग जो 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 हमारे न्यूरो रेगुलेटर्स या न्यूरोट्रांसमीटर्स का ट्रांसमिशन करवा सकते थे। ये बेसिकली दो प्रकार के होते हैं, इनकी दो कैटेगरीज होती हैं। एक जो एक्साइटेटरी होती है नेचर में, ठीक है, ये हमारे हमारे नर्वस सिस्टम को एलिसिट करती हैं, ठीक है। तो इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास में, जैसे कि हमारे पास आ गया है एसिटाइल कोलिन, आपने पढ़ा है इसके बारे में। एसिटाइल कोलिन जो है ये एक्साइटेटरी होता है नेचर में। दूसरा हमारे पास होता है नॉर एपिनेफ्राइन, नॉर एपिनेफ्राइन।
Apart from that serotonin होता है, सेरोटोनिन, सेरोटोनिन जो है भैया काम की चीज है, ठीक है। दूसरा होता है डोपामाइन, ठीक है। Dopamine is, is one more, one more example of excitatory, uh, neurotransmitter. Then you have the other category that is inhibitory in nature. देखो नाम से आपको है ना, नाम से आपको आइडिया लगा लेना है यार, नाम से आपको आइडिया लगा लेना है। एक वो है जो हमारे नर्वस सिस्टम को एलिसिट कर रहा है और दूसरा है जो उसको रोक रहा है। तो जो, जो, जो इनहिबिटरी में है उसके एग्जाम्पल्स में कौन आ गई? ग्लाइसिन। ग्लाइसिन के बारे में पता है हमें, it happens to be an amino acid. फिर हमारे पास गाबा है, गाबा, ये गाबा का फुल फॉर्म याद करके रखना आपको, it is gamma amino butyric acid, gamma amino butyric acid. Alright, so that is GABA and N N N O, nitric oxide. ठीक है, अगर ये नाइट्रिक ऑक्साइड सूंघ लो, सूंघ लोगे तो you would, you would, you would always like कुछ समय तक आप हँसते ही रहोगे बिना मतलब। चलिए, then you have the, you have the third category of the, of the local hormones which are called as interferons. They are called as interferons. समझो ऐसा हुआ, समझो ऐसा हुआ कि कोई व्यक्ति था, उसको हो गया वायरल इन्फेक्शन, उसको हो गया क्या? वायरल इन्फेक्शन। तो हमारे पास कुछ सेल्स थी यहाँ पर, हमारे पास कुछ सेल्स हैं यहाँ पर, ठीक है। These are all the healthy cells, these are all the, all the, all the, all the healthy cells, ठीक है। और यहाँ पर एक सेल थी जो इन्फेक्ट हो गई थी किसी वायरस से, this was a virus infected cell. अब इसे तो पता चल गया था कि भैया हमारी तो खटिया खड़ी हो चुकी है, हमारी तो खटिया खड़ी हो चुकी है, तो ये क्या करेगी, इसका प्रयास रहेगा कि जो नेबरिंग सेल्स है उन्हें बचा लिया जाए, उनको एटलीस्ट बचा कर, बचा ना सके तो कम से कम इन्फॉर्म तो कर दिया जाए कि भाई वायरस आ गया है, हमारी वाट लगने वाली है। तो ऐसे केस में, ऐसे केस में ये जो वायरस अफेक्टेड सेल थी वो कुछ सब्सटेंसेस रिलीज करती है अपने सराउंडिंग में, जिसे हम लोग कहते हैं इंटरफेरॉन। ये इंटरफेरॉन क्या करेगा, ये लो मॉलिक्यूलर वेट प्रोटीन है, ठीक है। तो these are, these are, these are basically the low molecular weight protein, low molecular weight proteins, and these are basically proteins synthesized by whom? They are synthesized by our, by our virus infected cells, ठीक है। वायरस से संक्रमित जो सेल्स होंगे उनके अंदर ये देखने मिलेगा हमको, प्रोड्यूस होता हुआ देखने मिलेगा हमको, ठीक है। ये क्या करेंगे, ये क्या करेंगे, ये प्रोवाइड करेंगे रेजिस्टेंस। किसको? Provide resistance to the neighbouring cell. They provide resistance to surrounding या फिर, या फिर, या फिर neighbouring cells, N E I G H या नेबरिंग सेल्स, वायरस से बचाने का काम करेंगे, ठीक है।
चलिए ना, इसी के जैसा, इसी के जैसा एक, एक अलग हार्मोन है जिसे हम लोग कहते हैं फेरोमोन्स। जिसे हम लोग क्या कहते हैं? Pheromones. Now pheromones are something fast, fantastic. Like these guys know these things are really fantastic. The term pheromone was coined by somebody called as, uh, uh, Carlson. There was this guy called as by the by the name of Carlson who happened to coin the term pheromones. Now these, these substances, the pheromones, no, they are volatile. मतलब अगर आपने इसको खुला छोड़ दिया तो ये इवापोरेट हो जाएगा। और दूसरा ये लोग कैसे क्या होते हैं, ऑर्डरर्स होते हैं। मतलब they have a definite order, definite कुछ स्मेल जैसा होता है इनका। ना ये क्या करते हैं, ये हवा के द्वारा ट्रैवल कर सकते हैं। They can travel by air and, and alter the functioning of the nervous system. ठीक है, altering the, alters the, alters the, the functioning of, functioning of members of other spe-, uh, same species, members of same species, members of same species. मतलब ये होता है, आपने शायद, आपने शायद वो डिओड्रेंट्स वगैरह की एड में देखा होगा कि भैया एक लड़का जा रहा है, डिओ छाटा और आजू बाजू की जो लड़कियां थी वो पागल हो जा रही हैं। हाँ, वैसा ही आपने शायद लड़कियों वाली एड में, लड़कियों की एड में खैर ऐसा नहीं दिखाते कि लड़के मर रहे हैं, I don't know for what reason ऐसा नहीं होता, बट लड़कों की एड में ये दिखाया जाता है। तो मे बी शायद वो लोग फेमिनिज्म को प्रमोट कर रहे हैं या फिर, या फिर पता नहीं क्या। तो, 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 तो होता ये है भाई, जैसे हमारे अंदर कंसेप्ट है कि भैया हमें लड़की, हमने लड़की को देखा, लड़की ने हमको देखा, हमें दोनों, हम दोनों को, हम, I mean, I mean, both of us liked each other and stuff happened, stuff happened मतलब शादी हो गई, ठीक है। जानवरों के अंदर ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है कि भैया देख के पसंद करने वाला। तो वो लोग क्या करते हैं, उनके अंदर ये फेरोमोन्स पिक्चर में आते हैं, उनके अंदर फेरोमोन्स पिक्चर में आते हैं। तो फेरोमोन्स डिटरमाइन करेंगे कि भैया वहां पर जो मीटिंग का चांस है वो सामने वाले जो ऑर्गेनिज्म है या जो पार्टनर है उसको मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो there is this thing called as confusion technique, वो इसी के ऊपर बेस्ड है। तो इसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा बाद में। तो confusion technique is also based on the pheromones only. Okay ना, हमारे पास फेरोमोन्स की तीन मेन कैटेगरीज हैं। फेरोमोन्स की तीन मेन कैटेगरी है, जिसमें सबसे पहले आता है हमारे पास में बॉम्बी कॉल। ठीक है, हमारे पास सबसे पहला जो फेरोमोन है वो है बॉम्बी कॉल। बॉम्बी कॉल जो है या जो बॉम्बी सॉल है, it is, it is produced by Bombyx mori. It is produced by Bombyx mori, which happens to be, uh, which happens to be nothing but your silkworm. इस सिल्कवॉर्म में ये क्या करता है ना, ये सेक्स अट्रैक्टेंट की तरह वर्क करता है। ये क्या करेगा, सेक्स अट्रैक्टेंट की तरह वर्क करेगा, मतलब ये मेटिंग के दरमियान जो है हेल्प करेगा। It will, it will, it will find out the suitable partner. ठीक है, तो मान लो मेल ने प्रोड्यूस करा ये बॉम्बी कॉल, अब इसको ढूंढती हुई जो फीमेल है वो आएगी, या फीमेल ने प्रोड्यूस करा तो फीमेल को ढूंढता हुआ मेल आएगा।
Alright, now of all the hormones, that is the pheromones that we know, of all the pheromones that we know, this was the first to be discovered. ठीक है, दूसरा जो है वो है वो है वो है हमारे पास जेराडियोल, दैट इज या जेराडायोल या डियोल। तो जेराडियोल जो है वो किसके द्वारा बनाया जाता है? It is secreted by honey bees, it is secreted by honey bees. मधुमक्खियां जो है ना, मधुमक्खियां वो इसे बनाती हैं। और लास्टली हमारे पास जो एग्जाम्पल है फेरोमोन का वो क्या है, वो है मस्कॉन। है तो बहुत सारे, हैं तो बहुत सारे, बट हम लोग कुछ ही का डिस्कशन कर रहे हैं। तो muscone is one of them. Muscone क्या करता है? मस्कॉन इनफैक्ट बनता किसके द्वारा? It is secreted by by musk deer. It is secreted by somebody called as, somebody called as the musk deer. ठीक है, तो आज का जो वीडियो था उसको हम लोग यहीं पे रोकेंगे। एंड हमने क्या किया, हमने स्टार्ट किया हमारा chapter number 22, that is chemical coordination and integration, जिसमें अभी तक हमने बात करी है अबाउट द ग्लैंड्स। ठीक है, जैसे जैसे आई मीन कोऑर्डिनेशन की बात करी, एक हार्मोनल है और दूसरा नर्वस है। फिर हमने बात करा एंडोक्राइन ग्लैंड और exocrine, that is types of gland के बारे में डिस्कशन किया। Then we talked about the para hormone, जिसमें हमने प्रोस्टाग्लैंडिन के बारे में बात की, हमने न्यूरोट्रांसमीटर्स और इंटरफेरेंस के बारे में बात की, and apart from that we also had a word on the pheromones. So we will have a break here. In the next class we will start the endocrine glands. Thank you very much for watching the video and God bless you.